शुक्त प्रफात मेरे प्यारे बच्चों मैं वर्णना कुमारी वर्वी देट्रिये के सभी छात्रिक प्लाव ओन्लाइन की पढ़ाई में हार्दिक अपिनिन दो तो बच्चों, आज हम अपने पाठेक्रम एवन पाठेक्पुस्तर के अधार पे पाठ साथ पिता कापत पुत्री के नाम को पढ़ेंगे तो बच्चों, सबसे पहले हम यह देखेंगे कि पिता कौन है पार्ट में और पुत्री को है तो बच्चों, मैं पहले आपको पिता का परिश्य देती है पिता इस पार्ट में है पंडित जवहरलानेहरू हमारे भारत की प्रथम प्रथानमन थे पंडित जवहरलानेहरू कौन थे हमारे आजार भारत की प्रथम प्रथानमन थे उनका जन 14 नवंबर 1889 को हुआ था, उनकी पिता का ना मोति ना मेरू और माता का ना स्वरूप देनी था पंडित नेडू को बच्चे चाचा नेडू करके बुलाते थे, क्यों कि पंडित जवाहण नेडू को बच्चों से बहुत प्याद थे चोटे बच्चों और उनकी जन्द दिन को जिसलिए हम लोग वाल दिवस की रूप में मनाते हैं वाल दिवस की रूप में हम हमें साथ 14 नौबर को हर जगा तरह तरह के काड़े कराव होता खाज करके विज्यारियों में, क्योंकि विज्यारियों में बच्चे रहते हैं बच्चे पढ़ते हैं और चाचा नेरों को बच्चों से बहाद प्रेट तो हम नेरों जी की विशय में जानगे और उनकी पुत्री श्रीमती इंद्रा गांधी जो हमारे आजार भारत की प्रेथा महना प्रहा मनें जिन्होंने आजार दिलाने में बहाद छोटे से उम्र में भारत को आजार करने में बहाद बड़ा जोटा हुआ उन्होंने बानर स्रीना का भी एक संगठिल बनाया और यह पत्र इंद्रा जी के तेरवी जनमदीन पे इंद्रा जी उस वक्त से तीरह वर्ट की थी और चाचा नेरों पंडित जवारला नेरों ने उन्हें जेल में रह प्राम में उन्हें जेल जाना पड़ा था जेल में रहकर उन्हें अपनी पुस्त्री का जनमदीन याद था और वा नैनी जेल से अपनी पुस्त्री को जेल में जनमदीन पे पत्र लिए और थे बेटा मैं जेल में रहकर क्या हूँ बहार दे सकता मेरी सुखकाम नाय और बेटा आज भारत वर्ष कठिन परिस्तिती से उसर है और बागों ने गांधी जी ने जो भी अपने भारत वर्ष के लिए कारिक कर रहे हैं उसमें तुखादा सैयोग आपश्यक है तुम उसे सैयोग करो सांसी बनो और निडर बनो तो बेटा हमें था तुम कोई ऐथा कारे नहीं करना जिसे तुम्हें लच्जित हुआ तुम निडर बनो तुम सांसी बनो तो बुच्जो मैं इस पार्ट में पार्ट को पहले पढ़कर समझाओंगी अपनी पार्ट को आप पहले समझें तो कहते हैं कि आज नेरू जी कहते हैं अपनी पुत्री से आजकर हमारे भारत के इतिहाद का निर्मान हो रहा है बापुजी ने भारत बार्षियों के दुखों को दूर करने के लिए आंदोलत छेरा है मैं और तुम बहुत ही भागिशाली हैं कि यह आंदोलत हमारे आँखों के सामने हो रहा है और हम भी इसमें कुछ भाग ले रहे हैं एक महान उद्देश हमारे सामने हैं इनमें इनकी पूर्ते के लिए बहाद कुछ करना है अब सोचना यह है इन महान आंदोलत में हमारा कर्तब क्या है इसमें हमें इतना आवस्चत असमरन रखना चाहिए आवस्चत याद रखना चाहिए कि उससे हमारे देश को फानी ना माच कई बार हम संदेश से भी पढ़ जाते हैं कि हम क्या करें क्या ना करें या निश्य करना कोई सरलकारी नहीं है जब भी तुम्हें ऐसा संदेश हो तो ठीक बात का निश्य करने के लिज मैं तुम्हें एक छोटा सा उपाय बताता हूँ तुम कोई भी ऐसा काम ना करना जिससे तुम्हें दूसरों से छिपाना पड़े और सरमिंदा होना पड़े छिपाने की इश्या जब होती है पीटा जब हम किसी कोई कारी को गलत कर पैटते हैं तब ही मुझे चिपाने की आवशकता होती है बहादूर बनो और सब को स्वय छीत हो जाएगा तुम ऐसा कोई कारे नहीं करना जिसे तुम्हें टरना पड़े और लचीत होना पड़े तुम्हें यह तो मालूम ही है कि बाबुझी ने बाबुझी की नेत्रित्र में शतंतता का जो आंदूर चलाया जारा है उसे छिपाय रखने जैसे कोई बात नहीं है हम तो सभी काम दिन के उजाले में करते है दिन के उजाले का अर्थ है कि सब को बता के सब को दिखा के करते है रात के अंधेरे में नहीं करते है रात के अंधेरे में तो भलत कारे है दिन के उजाले का आर्थ है कि सब को दिखा क सब को बताकर करते हैं Hindi है भारत की सिवा के लिए तु बहादूर बनो या मेरी सुभकाम मना आ हैं वेटा तू अपने भारत की सिवा के लिए बहादूर बनो तो बच्चों हर माता death को अपनी बच्चों की छमता, अपनी बच्चों की छमता से वो अबगत रहते हैं, हमारा बच्चा क्या कर सकता है, कैसे कर सकता है, और उनकी छमता के अमशार हमेजा माता पिता सही रास्ते पे चलने के लिए प्रेडिक करते हैं.